तो जैसा कि आपने स्क्रीन पर देखा था और टेन क्रॉस सिक्सटी का ये मॉडल है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो काफ़ी उन्होंने कमेंट कर रहे थे, सर मुझे दस बाई साठ का house plan चाहिए। तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर भी और हमारा थंबनेल भी देखा होगा। तो बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन है, आपका front elevation भी बेहतरीन है। साथ साथ आपको ट्री वगैरह और यहाँ पर एक दुकान भी आपको फ्रंट में मिलती है दस बाई साठ में और आपको दो बेडरूम, लेटरिन वगैरह सारा व्यवस्था मिलने वाला होता है। तो चलो इस मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे एक बाई एक करके। उससे पहले आपसे गुजारिश ज़रूर करना चाहेंगे, अगर आपने अभी तक स्मॉल house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ पर आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती है हाउस प्लानिंग के अकॉर्डिंग। और यदि आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो पेड सर्विस का भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप किसी भी टाइप की दुकान, घर, मकान डिज़ाइन करवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आज का यही पूरा मॉडल डिस्कस करेंगे दस बाई साठ का। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं इसकी पूरे तीनों फ्लोर की। देख पा रहे होगे आपके ground floor, first floor, second, third और फोर्थ, तीन फ्लोर यहाँ पर मैंने डिज़ाइन किए हैं। तो सबसे पहले मैं ये ट्री आप देख पा रहे हो, इसके वजह से जूम नहीं हो पा रहा सही से, तो मैं ट्री को रिमूव कर देता हूँ। दोनों ट्री हैं, इनको रिमूव कर देता हूँ मैं। तो ये देखिए मैंने ट्री रिमूव कर दिया है। अब आपको बिल्कुल ओरिजिनल मॉडल ये देख रहा है। तो सबसे पहले इसका ग्राउंड फ्लोर है जो उसको मैं डिस्कस करता हूँ। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है दोस्तों, इसको मैं मैक्सिमम जूम करता हूँ, इसमें आपको ओरिजिनलिटी दिखे, आपको जो मैंने शटर वगैरह लगा रखा शॉप के लिए, ये आप देख पा रहे होंगे। ये इसका स्लोप है जहाँ से आप ऊपर जाएंगे, ये इसका मेन डोर है, उसके ऊपर वेंटिलेशन के लिए एक विंडो है। ये आपका दुकान का जो है उसका शटर है, साथ साथ ये बीम है। और जैसे आप एंट्री करते हैं यहाँ से दोस्तों, ये आप टोटल एरिया दस फीट में ऑलरेडी बताओ, ये आप गैलरी जो रखें तीन फीट से कम ना रखें। इसका साढ़े छः फीट का ये पोर्शन अंदर का रख लें, जिसमें आपका आधा फीट में अप्रॉक्स दीवारें कवर हो जाएंगी। तो तीन फीट से गैलरी आपकी कम नहीं होनी चाहिए। जैसे आप तीन फीट की गैलरी से आते हो, सबसे पहले आपको एक शॉप मिल जाती है, दुकान, ये देख पा रहे होंगे। ये आपकी एक दुकान है जिसका बाहर से शटर दिया और गैलरी से ये डोर आप देख पा रहे होंगे। ये आपकी एक शॉप हो गई छोटी सी। इसके बाद स्टेयर्स आपको मिल जाती हैं जो कि आप यहाँ से चढ़ेंगे और यहाँ ऊपर चले जाते हैं। इसके बाद ये आपका एक कंबाइंड लेटरिन और बाथरूम मिल जाता है जो कि मैंने डिज़ाइन किया। आप चाहें तो स्टेयर्स के नीचे आप स्टोर रूम बना सकते हैं, लेटरिन बाथरूम बना सकते हैं, लेकिन मैंने सेपरेट एक लेटरिन बाथरूम दिया है। और ये आपको एक बड़ा सा मास्टर बेडरूम मिलता है जिसका साइज़ है दोस्तों लगभग बारह फीट बाई साढ़े छः फीट, क्योंकि चौड़ाई तो एडजस्ट आप ज़्यादा कर नहीं पाएंगे क्योंकि ज़्यादा वेरिएशन भी नहीं है यहाँ पर। तो साढ़े छः फीट का यहाँ पर चौड़ाई और बारह फीट का लंबाई है। और इसके बाद आपको एक किचन मिलता है बड़ा सा, साथ साथ एक सबसे पीछे आपको बेडरूम मिलता है जो कि साढ़े नौ फीट बाई बारह फीट का अप्रॉक्स आपको देखने को मिलता है पूरा। और अगर पीछे की बात करें तो ये आपको जो स्पेस मिल रहा है वेंटिलेशन के लिए आप सबसे पीछे एक जाल रखवा लें, जिसमें पीछे से भी वेंटिलेशन आपका होता रहे, क्योंकि लंबाई साठ फीट बहुत होती है। तो लगभग तीन फीट चौड़ा और साढ़े नौ फीट लंबा आप एक पीछे जाल रखवाएं, इससे वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम ना हो। इस बेडरूम के लिए मैंने यहाँ पर एक विंडो दिया, एक डोर दिया जहाँ पर आप जा सकें और इसके नीचे आप पूरा स्पेस होगा, आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पीछे वेंटिलेशन से इस रूम का वेंटिलेशन हो जाएगा, साथ आपका किचन, एक बेडरूम, ये लेटरिन बाथरूम, ये स्टेयर्स, एक दुकान। ये साठ फीट में, दस बाई साठ फीट में पूरा मॉडल क्रिएट हो जाता। हर एक के लिए ये जो आपका लेटरिन बाथरूम के लिए डोर दिया है गैलरी से ही, और इसके लिए भी गैलरी से देख सकते हैं आप, सभी चीज़ें आपको एडजस्ट मिल जाती हैं दस बाई साठ फीट में। तो ये पूरा दस बाई साठ का ग्राउंड फ्लोर था। अब हम बात करते हैं फर्स्ट फ्लोर का। दोस्तों इसमें ज़्यादा वेरिएशन की कोई संभावना नहीं है, आप भी जानते हैं दस फीट में ज़्यादा वेरिएशन नहीं कर सकते। तो सबसे पहले फ्रंट लुक दिखा देता हूँ। ये आप फ्रंट देख पा रहे होंगे, फ्रंट में आप ये इसका जो बाउंड्री है, यहाँ पर जो मैंने एक गिलास का पूरा जो दस फीट चौड़ाई उसी का पहले स्टाइलिश डोर रखवा सकते हैं आप। बीच में इसका डोर है, आसपास दोनों में खिड़की है, ऊपर भी खिड़की है, और ये आपका रेलिंग है जो आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद वही सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। पीछे वही वेंटिलेशन के लिए डोर, एक बड़ा सा बेडरूम, किचन, आपका ये मास्टर बेडरूम, लेटरिन बाथरूम, और यहाँ पर जो दुकान था वो मैंने हटा दिया, इसलिए आपका यहाँ पर ओपन स्पेस फ्रंट में सबसे ज़्यादा मिल जाता है। स्टेयर्स के बाद आपका ओपन स्पेस रहेगा, जो नीचे आपकी दुकान थी अगर आप चाहते हैं नहीं हटाना चाहते तो उसे रूम की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप उसे हटा दें तो आपका एक पूरा बड़ा सा स्पेस फ्रंट में मिल जाएगा। तो ये आपका हो गया, यही बिल्कुल इसके ऊपर वाले फ्लोर में है, मैंने एक फ्लोर ज़्यादा डिज़ाइन किया है, आप देख पा रहे होंगे। तो यही बिल्कुल सेम टू सेम आप ऊपर से नीचे तक चलता रहेगा, वेरिएशन की कोई संभावनाएं नहीं है यहाँ पर। अगर आप चाहते हैं वेरिएशन करता करना तो लेटरिन बाथरूम आप चेंज कर सकते हैं या हटा सकते हैं, लेकिन और कुछ वेरिएशन यहाँ नहीं हो सकता है। तो दस बाई साठ में ये प्रॉपर तरीके से प्लान आपने देखा। ऊपर सबसे पहले मैंने स्टेज को ढक दिया है, गुमटी बना दिया है, और ये आपका दस बाई साठ फीट में पूरा मॉडल क्रिएट होकर रेडी हो जाता है। ये मॉडल आपको जैसा भी लगा हो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक से ज़रूर कर दें। अगर आपका कोई डाउट रह जाता तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप कोई मॉडल क्रिएट करवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करें, या आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज करना चाह कर, कर सकते हैं। हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप हमें कांटेक्ट करें, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, आपका मॉडल कैसे क्रिएट होना है क्या वगैरह। तो हमारे स्मॉल house plan से अभी तक आप जुड़े नहीं हैं तो ज़रूर जुड़ जाएँ। Thanks for watching.